तो मूवी की शुरुवात में हम एक आदमी को देखते हैं जिसका नाम रामचंदर सीरस होता है और वो रात के अंधेरे में रिक्षे में बैड़ कर अपने घर की और जारा होता है सीरस अलीगर मुसलिम यूनिवर्सिटी में मराठी प्रोफेसर होता है और वो यूनिवर्सिटी द्वारा मिले मकान में रहता था घर आ जाने पर हम देखते हैं कि सीरस अपने कमरे की और जाने वाली सीडियों पर चड़ने लग जाता है और उसका समान लेकर रिक्षा वाला भी उसके पीछे पीछे जाने लगता है तबी थोड़ी देर बाद वहाँ पर दो आदमी आते हैं एक की हाथ में धंडा होता है और दूसरे के हाथ में कैमरा होता है और दोनों ही सीरस के घर की और जा रहे होते हैं थोड़ी देर बाद सीरस के कमरे से काफी शोर गुल की आवाज आना शुरू हो जाती है और ऐसा फील होता है कि जैसे वो दो आदमी सीरस को मार रहे हूं थोड़े समय बाद हम देखते है कि सीरस नग नवस्था में बैठे रो रहा होता है और ऐसा प्रतीत होता है जैसे कि उसके साथ उन दो आदमियों ने कुछ बहुत गलत किया हो अब सीन यहां से शिफ्ट होकर हमें एक लड़के को दिखाया जाता है जिसका नाम तीपू होता है और वो एक न्यूस चैनल में असाइमेंट डेस्क पर काम करता था वो अपना काम करी रहा होता है कि तभी वो एक खबर पढ़ता है कि अलीगड में गे होने की वज़े से एक प्रोफेसर को सस्पेंट कर दिया गया यह खबर पढ़ने पर उसे यह एहसास होता है कि यह खबर बहुत अलग है जो कि ब्रेकिंग भी बन सकती है और तब वो सोचता है कि वो इस नियूस को कवर करेगा क्योंकि वो आम दिनों की खबरों से काफी अलग नियूस थी क्योंकि किसी के गे होने पर उसको काम से सस्पेंट कर देना यह बहुत ही बड़ी और सोच में डालने वाली बात थी दीपू अपने सीनियर के पास जाता है और उन्हें ये खबर की जानकारी देते हुए बताता है कि एक प्रोफेसर के घर में दो टीवी जर्नलिस्ट जबर जस्ती घुज गए और प्रोफेसर को एक रिक्षा वाले के साथ मेल जोल करते हुए देख कर उनकी वीडियो बना डाली और जब ये बात सब जगे फैली तो यूनिवर्सिटी ने प्रोफेसर को सस्पेंड कर दिया ये जो केस हुआ है वो काफी बड़ी ब्रेकिंग स्टोरी बन सकती है तो मु लोग प्रोफेसर सीरस का पुतला लेकर उनके खिलाफ नारे लगा रहे होते हैं और उस नारे बाजी में ऐसा अक्रोज भरा दिख रहा होता है जैसे कि प्रोफेसर सीरस ने कोई बहुती बड़ा अपरात कर डाला हो अब इसके बाद हमें प्रोफेसर सीरस को दिखाया जात जिनके साथ उनके मित्र श्रीधरन बैठे होते हैं जो कि वो भी युनिवर्सिटी के प्रोफेसर ही थे श्रीधरन सीरस से कह रहा होता है कि तुम युनिवर्सिटी को एक लेटर लिख दो कि उस राज जो भी हुआ था उसके लिए तुम शर्मिंदा हो तो शायद तुम्हारा सस्पंशन रुख जाए सीरस को पता था कि उस राज जो भी हुआ था वो आपसी सहमती से हुआ था लेकिन फिर जो गटना हुई उस वज़े से अब हर कोई उससे अपरादी के नजरिये से देखे जा रहा था इसलिए मजबूरन उस पल को अपराद मान कर उसे माफी नामा लेटर लिखना ही पड़ता है सीरस की फैमली नहीं थी वो अकेला ही अपने घर में रहता था और ऐसे ही अपनी जिंदगी गुजारते आ रहा था लेकिन उस रात के बास से उसकी जिंदगी में अतना तुफान सा आ गया था लेकिन फिर भी उसका साथ देने वाला कोई भी एक रात घर पर अकेले बैटे हाथ में दारू का ग्लास लिए सीरस लता जी के गाने को सुन रहा होता है गाने का नाम होता है आपकी नजरों ने समझा प्यार के काबिल मुझे जैसे जैसे इस गाने के बोल आगे बढ़ते जा रहे होते हैं वैसे वैसे सीरस गाने को फील कर जाता है और धीरे धीरे उसकी आँखों में नमी सीथ दिखाई देने लग जाती है वो अपने दर्द को बताना तो चाहता था लेकिन उस दर्द को बाटने के लिए उसके पास कोई भी नहीं था और जो था उसी के चलते आज वो सब के सामने अपराधी बन चुका था अब हम कि दीपू अपनी सीनियर के पास फिर से जाता है और अलीगड जाकर नीउस असोरी कवर करने के लिए कैसे भी करके उसे मना ही लेता है। तब दीपू अपने दोस्त के साथ अलिगर्ड युनिवरसिटी पहुँच जाता है और प्रोफेसर सीरस की तलाश करने लग जाता है लेकिन उसे वहाँ प्रोफेसर नहीं मिलते लोगों से पूछते हुए दीपू को प्रोफेसर का घर मिल ही जाता है लेकिन उनके घर पर ताला लगा होता है शाम होने पड़ जब प्रोफेसर घर आते हैं तो दीपु उनको रास्टे में ही मिल जाता है और काफी अच्छे से बढ़ताओ करते हुए उनसे बात करने लगता है प्रोफेसर को लगता है कि दीपू युनिवर्सिटी का स्टुडेंट है तो वो भी उसे अच्छे से बात करते हैं तब ही दीपू उनकी मदद करते हुए उनके कमरे के अंदर भी दाखिल हो जाता है इससे पहले कि दीपू सीरस से कुछ पूछ पाता कि तबीपू का दोस्त नीचे सही फोटो क्हीचने लग जाता है और तब सीरस को समझ आ जाता है कि दीपू कोई स्टुडेंट नहीं बलकी एक पत्रकार है अब पत्रकारों की वजह सही सीरस की लाइफ इकदम से खराब हो ग प्रोफेसर सीरस जो काम करते हुए पाए गए हैं उसके चलते उनको युनिवरसिटी के तरफ से मिले मकान को खाली करने का नोटिस भेजा जा रहा है क्योंकि अब वो युनिवरसिटी का हिस्सन नहीं है वहीं पर बैठा दीपू खड़े होकर सवाल करता है कि जो दो लोग बिना पर्मेशन के घर में घुसे थे उनके खिलाब कोई करवाई क्यों नहीं की जा रही इस सवाल पर युनिवरसिटी का हैट जादा कुछ नहीं कह पाता और वहां से चला जाता है दीपू के बगल में बैटे फिलोसपी के प्रोफेसर ताहिर इसलाम उसकी तारीफ करते हुए कहते हैं कि तुमने जो सवाल उठाया है वो शायद ही कोई और रिपोर्टर उठा पाता अब हम देखते हैं कि अलेक्टरिसिटी डिपार्टमेंट का एक आदमी आगा सीरस की घर की बिजली कटवा रहा होता है सीरस उसे रोकने की कोशिश करता है और कहता है कि अभी मेरे पास साथ दिन का वक्त है इस घर को छोड़ने के लिए तो उससे पहले ही बिजली क्यों काटी जा रही है आदमी कहता है कि अब सिर्फ चार घंटे ही बिजली मिलेगी और आपको जिससे कंप्लेन करनी है जहां भी बताना है बता दीजिए प्रोफेसर सीरस के साथ जो बस लुकी की जा रही थी वो कोई नॉर्मल बात नहीं थी बलकि ऐसा लग रहा था जैसे ये सब करने के पीछे किसी की साजिश हो और किसी के कहने पर ही सीरस को परेशान किया जा रहा हो अब हम देखते हैं कि दीपू प्रोफेसर ताहिर के पास बैठा होता है और प्रोफेसर उसे बता रहे होते हैं कि अब AU में बस राजनीती ही भरी पड़ी है एक जमाने में जहां डिवेट्स करके मसलों को सुलजाया जाता था वहां आप खून खराबे में सब उलज रहे है और ऐसा भी हो सकता है कि प्रोफेसर सीरस के साथ जो हो रहा है वो AU की राजनीती का ही नतीजा हो अब इसके बाद दीपू प्रोफेसर सीरस से मिलने के लिए दوبारा से उनके घर जाता है तो देखता है कि प्रोफेसर अपने घर की बिजली का कनेक्शन सही कर रहे होते हैं द फिर उसी के सामने हाथ में शराब से भरा ग्लास लिए बैड जाता है। दीपू कहता है कि मैं आप से ये नहीं जानना चाहता कि उस रात क्या हुआ था। लेकिन मैं ये जरूर कहूंगा कि उस रात जो दो लोग आपके घर में जबरदस्ती घुस आए वो बहुत ही गलत था। दीपू उन से पूछता है कि उस रात वो दो लोग कौन थे जो घर में घुस आए थे और वो लोग आखिर कमरे में आए कैसे। जो कि उनिवर्सिटी के ही प्रोफेसर थे। दीपू इसके आगे भी जानने की कोशिश करता है पर प्रोफेसर उस पल को याद करके विर्सस सहम जाते हैं और फिर कुछ भी नहीं कह पाते। अब जैसे ऐलीगर्ड यूनिवर्सिटी के बाहर प्रोफेसर सीरस के खिलाफ नारे बाजी चल रही थी वैसे ही दूसरी तरफ एक और काफिला तयार हो गया था। तो कि प्रोफेसर सीरस के साथ था और उनके सपोर्ट में खड़े होकर इनसाफ दिलाने के लिए नारी बाजी कर रहा था। इनी ग्रुप्स के कुछ हेट सीरस के पास जाते हैं और उनसे अलिगर्ड युनिवरसिटी के खिलाफ केस लड़ने के लिए कहते हैं ताकि जो इल्जाम उन पर लगा है वो हट पाए और सस्पंशन भी रुख जाए वो सीरस को बताते हैं कि आपको इनसाफ दिलाने के लिए 30 सजार से भी जाता लोगों ने अपनी आवाज उठाई है तो उनके लिए तो आपको लड़ना ही चाहिए और आपके केस को देश के जाने माने एडवोकेट विजय ग्रोवर लड़ना चाहते हैं प्रोफेसर सीरस उनकी बातों को सुनने के बाद एयू के खिलाफ केस लड़ ही एडवोकेट कहती हैं कि हर बड़ी यूनिवरसिटी इसके अपने रूल्स होते हैं तो वैसे ही रूल्स एयू के भी रहे होंगे और उन्हीं रूल्स को प्रोफेसर सीरस ने तोड़ा है और अपने इस घुनोने वेवहार की वज़ह से सिक्षक कौम की छवी को भी कलंकित किया है यहां विक्टिम प्रोफेसर सीरस नहीं बलकि अलिगर्ड यूनिवरसिटी है क्योंकि कलंक तो यूनिवरसिटी पर लगा है और मिस्टा सीरस को सस्पेंड करके अलिगर्ड यूनिवरसिटी ने अपने नियमों का पालन किया है और नियम पालन करना कोई गलत बात न और आट फरवरी की रात को हमारे क्लाइंट से सम्विधानिक हग छीन लिया गया। इसलिए मैं अपील करता हूँ कि प्रोफेसर सीरस का सस्पंशन वापिस लिया जाए और इनका मकान भी वापिस मिले। इसलिए युनिवर्सिटी के रूल्स के हिसाब से प्रोफेसर के सास्थ सही किया गया। एड़ोकेड विजय कटगरे में खड़े प्रोफेसर से सवाल जबाब करते हुए उसकी बातों को गलत साबित करने में लगे होते हैं। लेकिन तबी प्रोसिक्यूशन एक लेटर दिखाती है जो कि वही लेटर था जो प्रोफेसर सीरस ने अपने दोस्त प्रोफेसर स्रीधरन को लिख कर दिया था। अब यहाँ पर केस का जुकाओ थोड़ा अलिगर्ड यूनिवर्सिटी के तरफ हो जाता है क्योंकि लेटर में सीरस ने माफी नामे के तौर पर अपनी गलती कबूल करी थी जो कि अब A.U. उनके खिलाफी इस्तमाल कर रहा था। सीरस अब अपने दोड़ शीरीधरन के पास जाता है और उससे रिक्वेस्ट करता है कि वो कोट में गवाही दे कि वो लेटर मैंने अपनी मर्जी से नहीं लिखा था। श्रीधरन उससे कहता है कि अब ये मामला पबलिक इशू बन चुका है और मेरी फैमिली से कोई भी कभी भी कोड कचारी नहीं गया तो अब सब कुछ तुमें ही अकेले भुगतना पड़ेगा अब हम देखते हैं कि दीपु के दोस्त के पास एक वीडियो आता है ये वही वीडियो था जो सीरस के रूम में घुसकर शूट किया गया था और अब सब जगे वाइरल हो रहा था दीपू इस वीडियो को देखता है तब हमें दिखाया जाता है कि वो दो आदमी कि इस बत्तमीजी के साथ अंदर गुसे और फिसीरस और उसके साती को बेरहमी से मारने लगे दीपू तबी रिक्षा वाले की शकल देखता है और सोचता है कि शायद इससे ही कुछ पता चल पाएगा तो वो उसे धूरने निकल जाता है दीपू को पता चलता है कि उस रिक्षे वाले का नाम हिर्फान है तो वो उसी के घर उससे पूछताश करने चला जाता है लेकिन वहाँ उसे वो नहीं मिलता बलकि वहाँ के लोकल लोग ही उसे मारने पीटने लग जाते हैं अब कोड का सीन आ जाता है जा हम देखते हैं कि प्रफेसर सीरस बता रहे होते हैं कि उस रात न्यूस हंडर्ड चैनल के दो आदमी मेरे घर में घुसाए और मुझे और मेरे फ्रेंड को मारते हुए वीडियो बनाने लग गए मैंने जब पूछा तो वो बोले कि सुसाइटी से कंप्लेन आई थी कि तुम सुसाइटी में गंदा कांड करते हो उसके बाद उन लोगों ने हमें नगनवस्था में खड़े करके अजीब अजीब पोस्ट में हमारी फोटोज भी निकाली ये सब घिनोना काम चली रहा था कि तब ही युनिवर्सिटी के चार प्रोफेसर्स वहाँ पर आ गए और मुझे वहीं खड़े होकर घूरने लगे और उन्होंने भी मेरे कपड़े वापिस नहीं किये उसके बाद वो लोग उन दो आदमियों को एक अलग कमरे में ले गए और उनके बीच कोई बाचीत हुई फिर उसके बाद वो दोनों आदमी चले गए और फिर मुझे सस्पेंट भी कर दिया गया अब हम देखते हैं कि दीपू देर रात तक अपने आफिस में ही काम कर रहा होता है तब ही उसकी सीनियर वहाँ पर आती है और थोड़ी देर के लिए ब्रेक लेने को कहती है उसकी सीनियर उसे छट पर ले जाती है जहाँ पर ज़्यादा रोशनी नहीं थी और कोई भी आता जाता भी नहीं था वो अपने साथ मदीरा की बोतल लेकर आई थी फिर दोनों ही लोग अपने काम की टेंशन भुलाने के लिए मदीरा पान करना शुरू कर देते हैं धीरे धीरे उन दोनों के बातों के बीच एक मोमिन्ट सा बनने लग जाता है और फिर मौके के दस्तूर को देखते हुए उन दोनों के बीच एक आकर्शन सा पैदा होने लग जाता है और उस आकर्शन के बीच उनमें करीबियां भी बढ़ जाती है और फिर वो एक दूसरे कि होटों का स्वाद लेने लग जाते हैं उसी बीच हमें एक और सीन दिखाया जाता है जहां प्रफेसर सीरस इर्फान के साथ बहुत ही गहरी गुफ्तगु कर रहे थे इन दोनों सीन को इस तरह इसलिए दिखाया जाता है ताकि और्डियंस को पता चले कि जैसे दीपू और उसकी सीनियर में कोई प्यार नहीं था लेकिन एक मूमेंट बन गया और उनमें जौला भड़क गई वैसे ही सीरस और इर्फान के बीच भी ऐसा ही कुछ था तो ये भी उतना ही नॉर्मल है जितना नॉर्मल दीपू और सीनियर का करीब आना है अब अगले दिन हम देखते हैं कि नियूज में खबर चल रही होती है कि अलाबाद कोट ने प्रफेसर सीरस के फेवर में फैसला सुनाया है और सीरस केस को जीत गए हैं और अब उनका सस्पंशन भी रोक दिया गया है ये खबर सुनकर दीपू काफी जादा खुश होता है क्योंकि इस नियूज को सही से सभी के सामने लाने में उसका ही हाथ था रात में दीपू प्रफेसर सीरस को फोन करके केस जीतने की बधाई देता है और उनका इंटर्वियू लेने के लिए भी कहता है प्रफेसर सीरस कहते हैं कि मैं तुम्हें फोन पर तो इंटर्वियू नहीं देने वाला है इसके लिए तुम्हें मुझे मिलना होगा और अब हम मेरे युनिवर्सिटी के डिपार्टमेंट में ही मिलेंगे प्रोफेसर दीपू से कहते हैं कि तुम बहुत अच्छे लड़के हो और इतना कहने के बाद वो गुड नाइट बोल कर फोन रग देते हैं और फिर से सो जाते हैं अब अगले दिन हम देखते हैं कि आम जिनों की तरह दीपू कहीं पर रिपोर्टिंग कर रहा होता है तब ही उसके पास एक मैसेज आता है उस मैसेज को पढ़ते ही उसके आँखों से आशु बहना शुरू हो जाते हैं और वो अपने एमोशन को बिल्कूल भी कंट्रोल नहीं कर पाता और फूट फूट कर रोने लग जाता है हमें पता चलता है कि प्रफेसर सीरस की मौत हो गई है प्रफेसर केस तो जीत गए थे लेकिन अपनी जिन्दगी से हार गए थे और अपनी जीत को जेशन मनाने के लिए रही नहीं गए थे तबी हमें एक सीन दिखाया जाता है कि जब रात में प्रफेसर सीरस सोने जा रहे थे तब उन्हें अपने रूम में किसी के होने की आहट सुनाई दी थी इसके बाद स्क्रीन पर लिखा आता है कि प्रोफेसर सीरस के खून में जहर के अवशेश पाए गए थे और इसा माना जाता है कि उन्हें किसी ने जहर दिया था इसका मतलब कि प्रोफेसर सीरस अपनी मरजी से नहीं मरे थे बलकि उन्हें किसी और ने मार दिया था क्यूंकि वो उस केस को जीद गए थे और इसी सच्चाई के साथ मुवी यहीं पर खतम हो जाती है तो दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि यह कहानी बिलकुल सची घटना पर आधारित है अलिगर्ड मुस्लिम यूनिवरसिटी में राम चंदर सीरस नाम के एक मराठी प्रोफेसर थे जिनके साथ ये घटनाएं हुई थी और जब वो केस जीत गए तो उसके अगले ही दिन मरे हुए पाए गए प्रोफेसर सीरस के साथ जो भी हुआ था ये तो पक्का है कि यूनिवरसिटी के बड़े प्रोफेसर की इसमें बड़ी साजिश थी और उनके गे होने का उन लोगों ने गलत तरीके से फाइदा उठाया और उन्हें बड़नाम का डाला ताकि जिस पोजिशन में प्रोफेसर सीरस थे उस जगए से वो हट जाएं जैसा की मूवी में बताया गया है कि यूनिवरसिटी में पॉलिटिक्स ने जगा ले ली थी तो उसी राजनीती का शिकार प्रोफेसर सीरस भी हो गए थे और इस राजनीती ने इतना बड़ा रूप ले लिया था कि उसने प्रफेसर सीरस की ही जान ले ली थी अभी हाली में मैंने चंदी गड़ करे आशी की नाम की मुवी एक्स्प्लेन करी थी जिसमें की बताया गया था कि कैसे ट्रांस गल को कितनी मुसीबतें जेलनी पड़ती हैं और सोसाइटी उनके साथ कैसा वेवार करती है तो जो बाते मैंने उस मुवी में कही वही सारी बाते इस केस में भी लागू होती हैं कि सोसाइटी अब भी तयार नहीं है इस कॉम्यूनिटी को एक्सेप्ट करने के लिए और अभी बहुत साल लगने वाले हैं इस बतलाओ को पूरी तरह से आने में अब इस movie की बात करें तो ये movie वो लोग बिलकुल भी नहीं देख पाएंगे जो entertainment purpose के लिए देखते हैं लेकिन अगर आपको real art of cinema देखना है तो इस movie को जरूर देखिएगा और तब आप समझ पाएंगे कि हाँ बॉलिवुड में भी अच्छी movies बनती हैं लेकिन हमेशा underrated ही रह जाती हैं इस movie को बनाने में 11 करोड लगे थे और कमाई सिर्फ 4 करोड ही हो पाई थी इसका मतलब ये है कि movie बुरी तरह से flop साबित हुई थी और जो message ये movie पब्लिक को देना चाती थी वो पब्लिक तक पहुँचने में flop हो गया था एक्टिंग की बात करें तो इस movie को आप मनोजबाजबे की बहतरी नदकारी को देखने के लिए भी देख सकते हैं क्योंकि उन्होंने जिस तरह से professor सीरस का रोल निभाया है वो आपके मन में बैठ जाएगा और आप उसके हर दुक और हर feeling को समझ पाएंगे और यही एक actor की असली पहचान होती है कि वो character की feeling को audience को feel करा ले जाए वही राज कुमार राओ की बात करें तो उनका इस movie में ज़्यादा बड़ा रोल नहीं था लेकिन जितना भी था उन्होंने अपने रोल को अंतक काफी अच्छे से निभाया है यहां हमें इन बातों का ध्यान रखना होगा कि हमें clearly ये नहीं बताया गया और यहां हम समझ सकते हैं कि एक रिक्षा वाला कितने पैसे कमा पाता है तो जाहिर है कि उसे पैसे की जरुवत होती ही होगी क्योंकि यहां एक ये भी बात समझ में आती है कि इरफान उन गुंडों से मिला हुआ था क्योंकि उस रात आखरी में वही रूम के अंदर घुसा था तो हो सकता है कि उसी ने कमरा खुला छोड़ दिया तो पैसो के लिए और शायद अपनी कॉमिनिटी का साथ देने के लिए उसने अपने साथी को ही धोका दे दिया था ऐसे ही कई बाते हैं जो क्लियरली बताई नहीं गई और अगर हम ध्यान से सोचें तो हमें काफी कन्फ्यूस करती है इस मूवी का फ्लॉप होने का मतलब ये है कि ये कहानी बस उनी तक पहुँची जो इन चीजों को समझते हैं ये कहानी उन तक कभी पहुची ही नहीं जिने वाकई में समझना चाहिए इसके दो बड़े रीजन्स ये हैं कि आज के टाइम में सबको सबकुछ फटा फट देखना है कोई भी चीजों को रुक कर महसूस करना ही नहीं चाहता नहीं समझना चाहता है बस सबको सबकुछ शॉट में चाहिए आगे चलकर ये आदा तब और भी बुरी होने वाली है क्योंकि अब हर किसी को इंटर्टेन्मेंट बस 30 सेकंड में ही चाहिए होता है आखिर में मैं आपको यही कहूंगा कि ऐसे ही कई मूवीज हैं जिने आपने कभी शायद ही देखा होगा ये नाम भी सुना होगा तो मैं कभी कभी ऐसे ही कुछ अच्छी मूवीज की एक्स्प्लेनेशन भी ले आया करूँगा ताकि आप बच्छे सिनेमा से भी रूबरू होते रहें अगर आप इस मूवी को देखना चाहते हैं तो इसे Z5 एप पर देख सकते हैं और मुझे उमीद है कि अगर आप अंत तक इस मूवी के साथ बने रहे तो आपको ये मूवी बेहत पसंद आएगी तो ये था एक्स्प्लेनेशन अलिगड मूवी का आपको मूवी और मेरे एक्स्प्लेन करना कैसा लगा ये कमेंट करके जरूर बताईएगा और ऐसे ही आने वाली वीडियो देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सकाइब करें